भारती कर्केट टीम के दिक्ष खिलाडी युबराज सिंग को अंतरास्टे कर्केट से सन्यास लिए आज एक पूरा साल हो गया है आज के ही दिन युबराज ने अंतरास्टे कर्केट से सन्यास का एलान कर दिया था यूबराज का 19 साल के किर्केट करियर काफी शांदार रहा उनकी कई पारियों ने जीत को भारत की जूली में डाला है उनने बड़े मैचों का खिलाडी भी कहा जाता रहा है इस बात को उनकी अच्छे प्रदेशन ने शाबित किया है उनके करियर में काम्यावी के कई माइल स्टोन है दरसल आपको बता दे यूबराज का करियर किसी फाइटर की ही तरह रहा उनकी आकरमक बल्लेवाजी और शांदार फिल्डिंग के सभी भारतिय फैन है लेकिन इन सब के बीच एक ऐसा भी वक्त आया जब इस दिकज बल्लेवाज को सामना करना पड़ा था कैंसर जैसी बीमारी से लेकिन इस बीमारी को भी उन्होंने हरा के ही धम लिया और एक बार फिर से उनकी टीम में वापसी हुई युबराज को हाला कि इसके बाद अपने फार्म में आने में काफी समय लगा लेकिन जब उन्होंने फिल्ट पर वापसी की तो फिर उनके बल्ले से कई भैतरी नरनों के रिकॉर्ड जड़े निकले युबरा सिंग ने 2000 में अपने अंतराश्टे करिकेट की शुरुवात की और जून 2017 में अपने अंतराश्टे करिकेट का आखरी मुकाबला खिला उसके बाद साल 2019 में 10 जून को करिकेट से सन्यास का एलान कर दिया आज उनके सन्यास का पूरा एक साल हो गया है और ऐसे में उनके फैंस उनके मैदान पर होने को काफी मिस कर रहे है ट्वीटर पर तो मिस यू यू वी का ट्रेन भी चल गया है LD Newsroom की रिपोर्ट